Hello everyone, welcome to computer teaching career by rakhi choubey। क्या हमारा EMRS का एग्जाम कैंसिल हो गया? क्या एनटीए फीस वापस कर रहा है? फॉर्म करेक्शन के लिए अब विंडो ओपन नहीं होगा। जो लोग कोरोना कोविड की वजह से फॉर्म नहीं फिल कर पाए थे, क्या वो लोग फॉर्म वापस से फिल नहीं कर पाएंगे? कहने का मतलब है न्यू रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। तो ये वीडियो सिर्फ इसलिए बना रहे हैं ताकि इसके इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सी, ये जो आप लोग कमेंट करके पूछ रहे हैं कि मैम क्या एग्जाम कैंसिल हो गया, क्या एनटीए फीस रिटर्न कर रहा है, इस चीज़ का कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है अभी तक। आप जाके ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर लीजिए, ना ही एनटीए की वेबसाइट पे ऐसा कुछ मेंशन है, ना ही EMRS की साइट से ऐसा कोई ऑफिशियल अपडेट है कि जो ये वैकेंसी है वो कैंसिल हो गया है, एग्जाम अब नहीं होगा। तो इस र्यूमर्स पे प्लीज़ मत जाओ, कोई फ़ायदा नहीं है इस र्यूमर्स पे, सिर्फ माइंड डाइवर्ट होगा। अगर मैंने यहाँ पे ये बोल दिया कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया तो ऐसा थोड़े ना ये चीज़ वायरल भी हो गया तो एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए इन सब बातों पे नहीं जाना है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया और एनटीए फीस वापस कर रहा है, इसका कोई लॉजिक ही नहीं है जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आता। सिर्फ और सिर्फ ये र्यूमर्स है। अब बात करते हैं क्या ये इम्पोर्टेंट है ज़्यादा कि हमारा एग्ज़ाम कब होगा, फॉर्म करेक्शन कब होगा, या फिर इससे ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट है कि जब भी एग्ज़ाम हो तो उस एग्ज़ाम में आप अपना सिलेक्शन पक्का कर लो। ये बात ऑब्वियसली इम्पोर्टेंट है कि फॉर्म करेक्शन फिर से चलो स्टार्ट हो जाए, एटलीस्ट फॉर्म फिलिंग का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो, तभी एग्जाम का कोई नोटिफिकेशन आएगा। बट इनसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है वो यही चीज़ है कि जब भी एग्ज़ाम हो, दो महीने में हो, तीन महीने में हो, छः महीने में हो, इस साल हो ही ना, नेक्स्ट ईयर हो, बट जब भी हो एग्ज़ाम तो उसमें हमारा सिलेक्शन पक्का हो। ये ये बात ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए इस र्यूमर्स पे मत जाओ आप लोग। जब भी होना होगा एग्ज़ाम होगा, और इस मंथ एटलीस्ट वेट करते हैं क्योंकि कोई अदर ऑप्शंस नहीं है, इस मंथ वेट करना ही होगा। मे बी कुछ ना कुछ अपडेट आ जाएगा क्योंकि सी टेट का एग्जाम भी अब एनटीए ही ले रहा है, तो जब जैसे ही उसका नोटिफिकेशन आएगा होपफुली हमारा भी नोटिफिकेशन आ जाए EMRS का। तो इसलिए पेशेंटली वेट करें, एटलीस्ट अगस्त तक वेट करें, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप ये सोचो कि क्या आपके जो प्रिपरेशन है, जो हमारा सिलेबस है, क्या ऑलमोस्ट सारा सिलेबस कवर्ड हो गया, क्या सारे टॉपिक्स के जो इंटरनल टॉपिक्स हैं, जो सब टॉपिक्स हैं, क्या हमने उस पर काम कर लिया, क्या एनसीईआरटी के जो सिलेबस है वो कवर हो गए, क्या हमने पीवाईक्यू सारे सॉल्व कर लिए, क्या MCQs के जितने अटेम्प्ट थे वो कर लिए, क्या हमारा प्रैक्टिस सीरीज कंप्लीट हो गया है, क्या हमने जो मॉक है वो कर लिया है, टाइम मैनेजमेंट हर चीज़ कर लिया। इतने सारे काम है प्रिपरेशन के लिए, तो उस पर फोकस करने की बजाय इस पे क्यों फोकस करें हम लोग कि हमारा एग्जाम कब होगा या फॉर्म करेक्शन कब होगा, कैंसिल हो गया, पैसे वापस आ रहे हैं।
सो प्लीज़ इन सब र्यूमर्स पे आप ना जाओ, कोई ऑफिशियल अपडेट अभी तक नहीं आया है। अगस्त तक पेशेंटली वेट करना और इसके साथ बहुत ही जितने डेस्परेटली से आप पहले प्रिपरेशन कर रहे थे आप अभी भी स्टिल करो, क्योंकि जब एग्जाम होगा तो आपको अपना एकदम हंड्रेड परसेंट देना है, उसमें सिलेक्शन लेना है, ठीक है। बाकी कोई ऑफिशियल अपडेट आता है तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगी। तब तक आप अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए। सिर्फ EMRS ही नहीं, अब बहुत ही जल्द KVS की भी वैकेंसी आने को है, तो इसलिए आप उसके लिए भी बी रेडी, ठीक है। Thank you so much.